नमस्कार प्यारे मित्रों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का प्रबोध क्लासेज के यूट्यूब channel में, जहां हम लोग बात कर रहे हैं राजस्थान की कला एवं संस्कृति की। दोस्तों, अब तक हमने बहुत सारे टॉपिक्स को कवर कर लिया है, जिसमें लगभग आर्ट एंड कल्चर हमारी जो है समाहित है और ऐसा कोई सिंगल पेपर नहीं होगा जहां उन वीडियोस में से प्रश्न नहीं बनेंगे। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियोस 10-10 20-20 मिनट के वीडियो है, ज़्यादा बड़े नहीं हैं, उनको आप लोग जाके एक बार ज़रूर देखें, एक बार हमारे चैनल पे पूरा विजिट करें और देखें कि किस प्रकार से हमारा पढ़ाने का तरीका है। अगर आपको सही लगता है तो आप लोग सब्सक्राइब करें, अगर नहीं लगता है तो आप लोग सब्सक्राइब नहीं भी करें तो भी चलेगा। तो चलते हैं आज की कक्षा में, और आज जो है, आज मैं पढ़ाने वाला हूँ आमेर और जयगढ़ के दुर्ग। देखिए, इससे पहले हमने जैसलमेर का दुर्ग, जूनागढ़ का दुर्ग, भटनेर का दुर्ग, सिवाना का दुर्ग और रणथंभौर जैसे दुर्ग पढ़ लिए हैं और बड़े-बड़े जो है अब हमने जो है लगभग दुर्गों को कवर कर लिया है। एक बड़ा दुर्ग बाकी है चित्तौड़गढ़, और उसको मैं सबसे लास्ट में करवाने की सोच रहा हूँ। क्यों? क्योंकि वो एक बड़ा मटेरियल है और उसको हम लोग बड़ी तल्लीनता से पढ़ेंगे, क्योंकि वहां से प्रश्न हमेशा आता है और इन दुर्गों में से भी प्रश्न आता है, लेकिन इनमें हम उनको, हम लोगों को जो है रामायण और ग्रंथ पढ़ने की जरूरत नहीं है। हमको सिर्फ इसमें मेन मेन जो है बिंदुओं पर चर्चा करनी है, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा। आप सभी से हार्दिक आ, अपील है मेरी कि आप सभी इस वीडियो को शेयर करें और लाइक जरूर करके जाएं। आप लोग लाइक करके नहीं जाते हो भाई, और लाइक करके जाएं और इस वीडियो को पूरा देखें। देखिए, इतनी शानदार पीपीटी आपको अभी तक यूट्यूब पे कोई भी नहीं देगा, और ये नोट्स मैं आपको जो है टेलीग्राम पे भी दे दूंगा, अगर आपको चाहिए तो आप लोग जाके हिंदी में हमारा चैनल है टेलीग्राम का प्रबोध क्लासेज, उसको जाके फॉलो कर सकते हो और वहां से ये नोट्स जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। आप लोग अगर मुझे कमेंट करके बताते हो तो ये मैं पूरे सीरीज वाइज जो है जितने भी नोट्स है वो सब मेरे पास पड़े हैं, मैं आपको जो है अपलोड कर दूंगा। आप लोग बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से पढ़ोगे, सिर्फ 2-3 मिनट में एक किला कवर हो जाएगा। इतना लिमिटेड मैंने मटेरियल पढ़ाया है और प्रश्न हमेशा यहीं से बनता है, जहां से मैंने ये नोट्स लिए हैं वहीं से जो है आसपास से प्रश्न बनता है। मैंने बहुत सारी रेफरेंस बुक भी पढ़ी और उनके साथ साथ जो है बहुत सारे नोट्स भी पढ़े हैं अलग अलग कोचिंग्स के। तो चलते हैं आज कक्षा में, ठीक है। सबसे पहले देखिए हम लोग बात करेंगे आमेर के दुर्ग के बारे में, और आमेर का जो किला है या आमेर का जो दुर्ग है वो अपने कहाँ पे है आप सभी को पता होगा, जयपुर में। लेकिन इस प्रकार के प्रश्न तो पूछे ही नहीं जाएंगे, लेकिन प्रश्न क्या पूछे जाएंगे वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आमेर दुर्ग कहाँ पे है? अपने जयपुर में है, ठीक है, जयपुर में है भाई। अब एक बात, एक बात मैं यहाँ पे आपको पहले ही बता दूं, ये आमेर का किला है, ये जो ये आमेर जो है, आमेर जो सिटी है, ये पहले मीणाओं ने बसाई थी। मीणा, मीणा जो जाति होती है उन्होंने बसाई थी। फिर उनको हरा के जो है दुल्ले राय ने, दुल्ले राय का नाम सुना होगा आपने, उन्होंने आमेर को छीन लिया था। तो कई लोग क्या है कि आमेर किले का जो संस्थापक है या निर्माण जिसने करवाया वो दुल्ले राय समझ लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है प्यारे मित्रों। जब भी आप लोगों को निर्माण पूछे आमेर दुर्ग का, तो हमेशा कोकिल देव करके आओ। क्या करके आओ? कोकिल देव, क्योंकि कोकिल देव ने ही इसका निर्माण कराया था, है ना। कोकिल देव ने ही इसका निर्माण कराया था। और किस सन में करवाया था अगर आपको पूछ ले तो 1207 में, 1207 ईस्वी में करवाया था। देखिए बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि आप लोग हैंड राइटिंग से लिख के नोट्स क्यों नहीं बनाते। देखिए उसमें थोड़ा समय खराब हो जाता है। जैसे मेरे 20 मिनट का वीडियो जो है वो 50 से 60 मिनट का वीडियो बन जाता है। फिर उसके बाद में एक दिक्कत आने लग जाती है कि आप लोग क्ला, क्लास को पूरा नहीं देखोगे, है ना। अगर देखोगे तो भी एक घंटा आपका बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा। और उतनी बात को है ना मैं 20 मिनट में अगर आपको समझा देता हूं तो आपका उस 20 मिनट में अगले 20 मिनट तक उसी चीज को अगर आप रिवाइज कर लेते हो लिखे हुए को, तो आपका जो है टॉपिक्स बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ बात कर रहे थे आमेर की, और आमेर को राजधानी किसने बनाई? कोकिल देव ने बनाई, ठीक है। आमेर को सर्वप्रथम अगर पूछ ले कि राजधानी किसने बनाई, देखिए यहाँ से प्रश्न आता है, आमेर को सर्वप्रथम अगर राजधानी किसने बनाई ये बोल अगर ये पूछे तो हमेशा ध्यान रखना किसने, कोकिल देव ने बनाई। तो ये यहाँ से प्रश्न आने की संभावना है। अब पूछ लेते हैं आमेर जो दुर्ग है वो किस पहाड़ी पे है भाई? तो काली खोई की पहाड़ी है ना, काली खोई की पहाड़ी पे स्थित है अपना आमेर दुर्ग। तो ये ध्यान रखना है कौन सी पहाड़ी, काली खोई की पहाड़ी पे है। इतनी सिंपल सिंपल बातें आपको अगर ध्यान रख लोगे तो अपन को कोई दिक्कत नहीं आने वाली है प्यारे मित्रों। फिर साथ ही हमको एक और चीज ध्यान रखनी है, ये हिंदू और मुस्लिम, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि हिंदू और मुगल शैली है ना, हिंदू और मुगल शैली या मुगल शैली का प्रभाव है इस पे, मुगल प्लस हिंदू शैली का प्रभाव है, ये भी बोल सकते हैं। मुगल और हिंदू शैली का अगर प्रभाव समन्वित रूप से मिश्रण अगर कहीं देखना है तो आमेर चले जाओ, है ना, आमेर चले जाओ। और पूर्ण रूप से अगर मुगल प्रभाव देखना है तो अजमेर का जो किला है, अजमेर में अकबर का जो किला है वहां चले जाओ, है ना। अकबर का किला क्या है संपूर्ण रूप से, अभी जब हम लोग अकबर का किला पढ़ेंगे तब ये देखेंगे कि वहां मुगल प्रभाव है सबसे ज्यादा, सबसे यानी संपूर्ण पूरे किले में जो है वो मुगलीय प्रभाव है या मुस्लिम शैली से बना हुआ है। यहाँ हिंदू मुस्लिम मिश्रित शैली की बात कर रहा हूं तो आमेर दुर्ग का, आमेर दुर्ग की बात करूंगा मैं, है ना। फिर इसके बहुत सारे नाम है, जैसे अंबावती, आम्बेर, आम्बेर मतलब आमेर से आ, आ, आम्बेर से आमेर बना है अभी, है ना। फिर अंबावती इसका पूर्ण नाम है, पुराना नाम है। वही एक ऋषि होया, हुए थे अमरीश ऋषि, और इस अमरीश ऋषि के नाम पे इसका जो नाम है वो अमरीश भी पड़ गया, और अंबिकापुर भी इसका नाम है। तो ये चारों ही उपनाम याद रखने हैं, अंबावती, आमेर, अमरीश और, और अम, अंबिकापुर। और एक और पूछ सकते हैं मोमिनाबाद, तो मोमिनाबाद भी इसका जो है नाम है भाई। मोमिनाबाद किसने रखा था वो अभी हम लोग आगे देखेंगे, तो आप लोग बिल्कुल चिंता न करिए, एक भी प्रश्न यहाँ से छूटेगा नहीं। साथ ही आप लोग जो है इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, लिखने का भी आप झंझट नहीं भी पालो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पीडीएफ डाउनलोड कर लो और साथ में इसको समझो भाई, वीडियो को देखना जरूरी है।
क्योंकि वीडियो देखने से क्या होगा कि आपको ये चीजें याद होगी। जब मैं दो बार तीन बार रिपीटेशन करता हूँ किसी चीज का तो वो आपके अचेतन मन में घुस जाती है और वहां से फिर निकलती नहीं है प्यारे मित्रों। तो आप लोग हमारे साथ इस, इस प्रकार से जुड़े रहें जिस प्रकार से आप लोग रेगुलर जुड़ रहे हो। आपका प्यार देख के ना बहुत अच्छा लगता है भाई, इतना शानदार आप लोग जो है हमको सपोर्ट कर रहे हो। आप लोगों का सपोर्ट बहुत आवश्यक है। और जितने मेरे मित्र परिवार के लोग हैं वो मेरा आकाश करके बहुत अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं। जल्दी आप लोग हमारे एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे कराइए ताकि हम भी कुछ कमाने की सोचें भाई, है ना। तो आधुनिक निर्माता अगर पूछे, आधुनिक निर्माता पूछे आमेर का, आधुनिक निर्माता पूछे तो मानसिंह को कह दो। आधुनिक निर्माता मानसिंह प्रथम, और वही मानसक मानसिंह है ये, वही मानसिंह है जो अकबर का दरबारी था, अकबर का दरबारी था और साथ में सात हजार का मनसब था इसका। सबसे ज्यादा राजस्थान में राजपूतों में जो है इसका मनसब था। मनसब मतलब कि सबसे ज्यादा उपाधि, सबसे बड़ी उपाधि जो थी मानसिंह के पास थी, है ना। और अकबर ने अपना पुत्र भी इसको मान लिया था भाई। तो इतना सब कुछ मानसिंह के बारे में जो है कहते हैं। पंद्रह सौ बानवे में जो है इन, इसको वापस पुनर्निर्माण करवाया किसने, मानसिंह प्रथम ने। और अगर पूर्ण किया निर्माण को किसी ने तो वो मिर्जा राजा जयसिंह था। और इसके नाम पे जो है जयपुर भी अपना बना, है ना। मिर्जा राजा जयसिंह जो है वो निर्माण पूर्ण करवाया। तो इन, इन पांच छह बातों को अगर आप लोग याद कर लेते हो तो यहाँ से प्रश्न तो बनने की संभावना है। तो अपन इसका निर्माण देखें तो कोकिल देव ने 1207 ईस्वी में आमेर को राजधानी सबसे पहले किसने बनाई, कोकिल देव ने बनाई। काली खोह पहाड़ी पे यह है। और इससे पहले जो आमेर जगह थी ये अपने मीणाओं की थी, मीणाओं ने आमेर बसाया था। और दुल दले राय नहीं, दुले राय, दुले राय या दले राय कुछ भी बोल दो, दुले राय ने जो है उनसे जीत लिया था, ठीक है। मेन रूप से इस यहाँ पे जो आमेर में है कछवाहा वंश का शासन था, कछवाहा वंश का शासन था। जितने भी ये मान सिंह है ये सब कौन से वंश से थे, कछवाहा वंश से थे। जब भी हम लोग जयपुर की बात करें तो कछवाहा वंश की बात करेंगे, वही हम लोग मेवाड़ चले जाएंगे सिसोदिया वंश की बात करेंगे, है ना। हर जगह की अलग अलग वंश थे, है ना, हर जगह का अलग अलग वंश था, तो ऐसे बात करेंगे अपन। फिर आगे बात करें अपन, देखिए दर्शनीय स्थल। अब देखिए यहां से प्रश्न बनता है, क्योंकि अगर निर्माण वगैरह का प्रश्न पूछेगा अगला तो हम हमें भी इतना दिमाग है भाई कि प्रश्न वो बड़े किलो में से क्यों नहीं पूछ लेगा निर्माण का, लेकिन छोटे छोटे किलो में से निर्माण का प्रश्न कम संभावना रहती है, लेकिन इंपॉर्टेंट तो है, अपन को छोड़ना तो कुछ नहीं है, है ना। तो सबसे पहले यहाँ के दर्शनीय स्थल अपन लोग देखते हैं भाई। यहाँ एक महल है कदमी महल, यह याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये महल बहुत इंपॉर्टेंट है, कदमी महल, है ना। सबसे पुराना महल है ये कदमी महल, है ना, सबसे पुराना महल है, याद रखना। और नाम जो है इसका राजदेव ने, राजदेव ने जो है इसका निर्माण कराया था, सॉरी राजदेव ने इसका निर्माण कराया था। कौन सा महल है, कदमी महल है, और सबसे पुराना महल है ये, सबसे पुराना महल है, इस बात का ध्यान रखना। आमेर के कछवाहा वंश के राज राजाओं का जो है राज तिलक भी यही होता था। यहाँ एक छतरी बनी हुई है, छतरी है यहाँ पे। और छतरी के वहीं जो है आमेर के कछुआ वंश के जितने भी राजा थे उनका राज तिलक या राज्याभिषेक बोल दो, है ना, वो यहीं पे होता था। ये बात आपको समझ में आ रही होगी, ये बात समझ में आ रही होगी। अब बताओ आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी जाके, है ना, 200 ही सब्सक्राइबर होने में 10-15 एक घट रहे हैं तो पूरा खत्म करिए पूरा, है ना, तो 1-2 हजार करवा दीजिए ताकि हम लोग जल्दी से आप लोगों के बीच जो है एक बढ़िया जोश जुनून से एक बार फिर से जो है लग जाए, है ना। शीला देवी का जो मंदिर है, शीला देवी का भी यहाँ पे एक मंदिर है। और ये शीला देवी का मंदिर किसने बनवाया था अगर आपको पूछ ले, मान सिंह ने। और मान सिंह जी गए थे भाई बंगाल दौरे पे, है ना, बंगाल विजय पे गए थे, बंगाल के अभियान पे गए थे, अकबर ने इनको भेजा था बंगाल अभियान पे, और वहां से जो है शीला देवी की ये मूर्ति लेके आए थे भाई, है ना, शीला देवी की मूर्ति लेके आए थे। मानसिंह फर्स्ट ने वहां आके कहा, आमेर में आके जो है इसका एक मंदिर बनवा दिया और वहां पे जो है मूर्ति की स्थापना करवा दी। चलो ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे पता है यहाँ तक कोई इतने सिंपल बातों में कोई प्रॉब्लम हो सकती है भला बताऊं, नहीं हो सकती है भाई। देखिए यहाँ एक और मंदिर है अंबिकेश्वर महादेव मंदिर, इस बात का भी ध्यान रखना, अंबिकेश्वर महादेव मंदिर। साथ में एक और मंदिर है जगत शिरोमणि मंदिर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट और आ चुका है परीक्षा में, जगत शिरोमणि मंदिर। और इसका जो निर्माण है वो मानसिंह प्रथम की रानी थी कनकावती, मानसिंह प्रथम की रानी का नाम था भाई कनकावती, है ना। और ये वो ही कनकावती है जो अपने किसकी, मानसिंह प्रथम की तो पत्नी थी, और साथ ही अपने राव लूणा, राव, राव लूणा का नाम सुना होगा आपने, राव लूणा, लूणकरण का नाम सुना होगा। और ये कौन है, ये कलयुग का कर्ण है बोलते हैं इसको, है ना। और ये इसकी क्या थी, पुत्री थी, ये इनकी क्या थी, पुत्री थी, ये बात ध्यान रखना आप। और ये जगत शिरोमणि मंदिर किसने बनवाया था, रानी कनकावती ने, किसकी याद में बनवाया था भाई, किसकी याद में बनाया था, जगत सिंह प्रथम इनके पुत्र थे, और वो उनकी जो है उन वो वीरगति को प्राप्त हो गए थे, वीरगति को प्राप्त हो, हो गए थे, तो उनकी याद में जो है रानी कनकावती ने एक यहाँ मंदिर बनवाया, जगत शिरोमणि का मंदिर। और यहाँ जो प्रसाद है भाई, यहाँ का जो प्रसाद है, यहाँ का नहीं, यहाँ का जो प्रसाद है वो शराब के रूप में मिलता है भाई, शराब, है ना, शराब के रूप में मिलता है। बाकी आप लोग जब यहाँ पे जाओगे तो किसी गाइड को कर लेना, अगर आप गाइड करते हो ना तो आपको पूरी नॉलेज यहाँ की मिल जाएगी, ये ध्यान रखना, है ना, ये बात आप लोग ध्यान रखना। अब आगे चलें, आगे चलते हैं भाई। अब देखिए कुछ और दर्शनीय महल देखते हैं, कुछ और दर्शनीय स्थल देखते हैं। सबसे पहला महल है सुहाग महल या सौभाग्य मंदिर। और ये सौभाग्य मंदिर या सुहाग महल जो है वो राजा, अ, रानियों के लिए होता था, और रानियां यहाँ से दीवाने खास और दी-, अ, सॉरी दीवाने खास की जो है वो देखती थी, क्या दीवाने खास में जो कार्रवाई हो रही है उसके बारे में देखती थी और बातें करती थी कि आज देखो राजा जी कितने अच्छे लग रहे थे, वो देखो पीली पगड़ी उन पे कैसी लग रही है, है ना, वो गुलाबी मोख मोड़ जो है उन पे कितना अच्छा लग रहा है। और हंसी टोली के लिए सौभाग्य महल या सुहाग महल का निर्माण करवाया था किसने, मानसिंह फर्स्ट ने निर्माण करवाया था। तो अब आपको पता चल रहा होगा कि ज्यादा से ज्यादा इमारतें जो है मानसिंह और मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा ही बनाई हुई है यहाँ पे, तो हमेशा ध्यान रखना। तो ये भी क्या है, एक पॉइंट टर्निंग है कि आपको कई बार पूछ लिया जाता है। तो अगर इन दोनों में से एक लोग एक लोग जो मिसिंग हो, हो तब आप लोग ध्यान रखना कि हम लोगों को इन दोनों में से एक प्रश्न जो है वो चर्चा का विषय करना है भाई। अब आपको पता है भाई ऑफलाइन में तो इंटरेक्शन हो जाता है बच्चों के साथ। अब आपके और मेरे बीच में यूट्यूब के अपन लाइव आने की कोशिश भी की थी, लेकिन वो क्या है कि फ़ोन में फ़ोन में जो है वो थोड़ा सा मिस्टेक हो जाती है और फिर दिक्कत हो जाती है लाइव में, बीच बीच में लाइव कट जाती है, फिर थोड़े दिनों बाद में हम वापस से लाइव शुरू करेंगे। तो इंटरेक्शन आपके और मेरे बीच में जब इंटरेक्शन होगा तब अच्छा लगेगा भाई, पढ़ने में बहुत बहुत मजा आएगा। बाकी आप लोग ऐसे सोचो कि हम मैं आपके सामने ही बैठ के पढ़ा रहा हूँ, मैं कोई आपसे अलग नहीं हूँ प्यारे मित्रों। तो आप लोग आराम से है ना इसको पढ़ो। देखिए सुहाग मंदिर या सौभाग्य मंदिर रानियों की हँसी टिटोली के लिए या फिर उनके जो है दीवाने खास की जो कार्रवाई है वो देखने के लिए बनाई जाती थी। वहां पे पर्दे लगे हुए थे बाकायदा, और वहां से पर्दों के पीछे से जो है वो रानियां महारानियां उनको देखती थी। ये बात ठीक है। अच्छा, एक यहाँ पे महल है भाई, शीश महल बोल दो, जय मंदिर बोल दो या दीवाने खास बोल दो। अब ये दीवाने खास में होता क्या था, जितने भी सामंत आते थे, राजा महाराजा आते थे, उनकी आपस में मीटिंग होती थी, है ना, मीटिंग बैठक होती थी, है ना, आपस में मीटिंग बैठक होती थी, भाई फलाने राजा को आज यहाँ पे जो है जीतने जाना है, यहाँ का गढ़ अपन को जीतना है, यहाँ का किला जीतना है। अब एक राजा होता है, राजा के नीचे जो है बहुत सारे सामंत होते हैं और सामंत के नीचे बहुत सारे जागीरदार होते हैं। इस प्रकार से अलग अलग जो है एक चेन बनी होती है और वो चेन आपस में जब मिलते थे तो ये आपस में जो है मीटिंग करते थे और मीटिंग करके जो है राजा को अलग-अलग ठिकानों की जो है अलग-अलग सूचना भी जारी किया जाते थे। और ये बनवाया किसने था, मिर्जा राजा जयसिंह ने बनवाया था। अब इतना डीपली कोई बता देगा कि आपको बताऊं? नहीं बता सकता है भाई, इसलिए बोल रहा हूं कि अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। अब यहाँ पे एक द्वार है और उस द्वार का नाम है गणेश पोल। कौन सा पोल? गणेश पोल, है ना। और इसके बारे में जो है, इसके बारे में जो है एक ए, इसके बारे में एक बहुत प्रचलित बात है, वो भी मैं आगे बताऊंगा आपको। गणेश पोल का ध्यान रखो आप तो। गणेश पोल इसका जो है एक मुख्य दरवाजा है भाई, अंदर का, अंदर घुसने का जो दरवाजा है वो कौन सा दरवाजा है? गणेश पोल है। और इसका निर्माण किसने करवाया था? सवाई जयसिंह ने करवाया था। सवाई जयसिंह ने जो है इसका निर्माण करवाया था। अब एक और है यहाँ पे रानी बाई, रानी बाला बाई की साल। क्या है? रानी बाला बाई की साल भी है यहाँ पे, ये भी ध्यान रखना। आपको पूछ ले सीधा सा कि राना बाला बाई की बाल बाला बाई की जो साल है वो कहाँ है, तो अपने कहाँ है, कहाँ है प्यारे मित्रों? दर्शनीय स्थलों में अपने आमेर में है, ठीक है, आमेर में है। वहीं आपको पूछ लें तैतीस करोड़ देवी देवताओं की साल कहाँ पे, मैंने अभी थोड़े दिनों पहले बताया था, तैतीस करोड़ देवी देवताओं की साल कहाँ है, ये बताओ आप तो, ये बताओ भाई।
की साल, ये बताओ। हाँ बताओ, रानी बालाबाई की साल तो आमेर में है, लेकिन 33 करोड़ देवी देवताओं की साल जो है वो कहाँ है ये बता दो। बताओ, मंडोर में। कहाँ? मंडोर। मंडोर और मंडोर में जोधपुर, मंडोर जोधपुर में है भाई। 33 करोड़ देवी देवताओं की साल पूछ ली जाती है कई बार। देखिए सुख मंदिर, और सुख मंदिर क्यों बोलेंगे इसको, सुख मंदिर क्यों बोलेंगे? सुख मंदिर बोलते हैं या फिर आराम निवास, आराम मंदिर या सुख मंदिर, दोनों में से आराम निवास भी बोल देते हैं। ये मिर्जा राजा जयसिंह ने बनवाया था और मिर्जा राजा जयसिंह ने जो है वो दीवाने आम भी बनाया, दीवाने आम और दीवाने खास दोनों ही किसने बनाए? मिर्जा राजा जयसिंह ने, है ना। दीवाने आम में तो आम नागरिक और दीवाने खास में खास मेहमान जो है वो आते थे भाई। और सुख मंदिर में जो है, ये सुख मंदिर ग्रीष्मकालीन के लिए बनाया गया था, ग्रीष्मकालीन के लिए, ग्रीष्मकालीन, ग्रीष्मकाल के लिए, क्योंकि यहाँ ठंडी हवा चलती है। जब भी आप लोग जाओगे आमेर तो वहां देखोगे एक सुख मंदिर नाम का महल है और उस महल में जो है राजा अपनी चारपाई लगा के बैठता था भाई। वहां इतनी ठंडी हवा आज भी चलती है। मैं अभी गया था थोड़े दिनों पहले आमेर, तब मैंने देखा था कि आज भी वहां पे इतनी शानदार ठंडी हवा चलती है कि आप लोग के कूलर एसी सब फेल है भाई, है ना, कूलर एसी सब फेल है। ठीक है, अब बताओ यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो आगे चलते हैं। देखिए दर्शनीय स्थलों में दो और तीन, दो तीन स्थल और दिखते हैं। यहाँ पे एक पोल, एक दरवाजा है जयपोल, है ना, और जयपोल जो है इसका मुख्य दरवाजा है, ध्यान रखना, मुख्य दरवाजा है। जबकि, जबकि जो गणेश पोल है ये आंतरिक दरवाजा है, ध्यान रखना, आंतरिक दरवाजा है और इसको सबसे खूबसूरत दरवाजा बताया है। बताओ इसको सबसे क्या है, खूबसूरत दरवाजा भी बताया है, इस बात का ध्यान रखना भाई, है ना, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है, इसके बारे में एक बात है कि सबसे ज्यादा खूबसूरत दरवाजा है, अगर कुछ कोई भी पूछ सकता है आपको इसके बारे में। जयपोल जो है, जयपोल से अंदर घुसेंगे अपन, ये सबसे मेन गेट है, और जयपोल के अंदर जैसे ही घुसते हैं तो एक चौक आता है, उसको बोलते हैं जलेबी चौक, जलेबी बाई, जलेबी चौक, क्या बोलते हैं, जलेबी चौक बोलते हैं। तो जलेबी चौक है ना, इस बात का ध्यान रखना। जैसे वो चौक आता है एक, है ना, जैसे दरवाजे में घुसेंगे, सबसे बड़ा दरवाजा कौन सा हो गया अपना, सबसे बड़ा दरवाजा गणेश पोल हो गया, लेकिन सबसे मुख्य दरवाजा जो है, मुख्य दरवाजा कौन सा हो गया अपने, जयपोल हो गया, मुख्य दरवाजा। जब भी पोल आगे लिखा हुआ है तो अपने वो वाला पोल नहीं है, खंबे वाला पोल नहीं है भाई, मुख्य दरवाजा होता है पोल। पोल मतलब कि पीछे दरवाजा, ठीक है, ध्यान रखना। एक यहाँ माउटा जलाशय बना हुआ है और दिलाराम बाग, ये दोनों भी कहाँ ही है, कहाँ है अपने आमेर के किले में। और आमेर के किले में किसने बनवाया प्यारे मित्रों, पूछ ले, मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा। अब बताओ मिर्जा राजा जयसिंह ने कितनी सारी चीजें बनवाई है, है ना। केसर की क्यारियां पूछ ले, सोलह सौ चौसठ में किसने बनाई, मिर्जा राजा जयसिंह ने। हुआ यूं था कि रानियों को खूबसूरती बढ़ाने के लिए भाई केसर खानी थी, केसर खानी थी, लेकिन केसर बाहर से आता था और वो आता था तब तक उसको क्या है, उस टाइम समुचित साधन नहीं थे कि वो वैसा का वैसा जैसा होता है वैसा का वैसा उस पोजीशन में उसको लाया जाए, जबकि आपको पता है केसर ज्यादातर ठंडे प्रदेशों में उत्पादित होता है। अब राजस्थान जैसी भीषण गर्मी में केसर उत्पादित हो कैसे सकता है? तो मिर्जा राजा जयसिंह ने जो है यहाँ पे हर प्रकार की सुविधाएँ बनाई और उस वजह उस प्रकार का क्लाइमेट बनाने की कोशिश की, लेकिन फिर भी जो है ये सक्सेस नहीं हो पाया। लेकिन फिर भी आज भी ये केसर की क्यारियों के नाम से प्रसिद्ध है भाई। यहाँ शो भी होता है बहुत सारे, और यहाँ पे अंदर जाने तो नहीं देते किसी को, लेकिन भाई केसर बहुत महँगी है, कहाँ से जाने देंगे बताओ, नहीं जाने देते। अब आपको एक उदाहरण देता हूँ, जैसे बीकाजी की नमकीन है बीकानेर की, अब आप उसको बाहर ले जाके बनाओ, नहीं बन पाती। बना के भी देखा वहाँ के, वहाँ के जितने भी बनाने वाले हलवाई थे वो भी ले गए, पानी भी ले गए, वहाँ के माल मटेरियल मसाले भी ले गए, यहाँ तक कि बट्टियाँ भी यहाँ से ले गए, लेकिन वहाँ ले जाके बनाने की कोशिश की तो नहीं बन पाया। क्लाइमेट भी उन्होंने चेंज करने की कोशिश की, लेकिन वैसे भुजिया जो है बीकाजी वाले वो कहीं वा, उसके वहाँ के जगह के अलावा नहीं बन पाए। तो कुछ ऐसी चीजें होती है जो एक निश्चित वातावरण में ही उगती है, इस बात का ध्यान रखना। अब बातें फालतू बहुत सारी हो गई है, अब आगे चलते हैं भाई। देखिए हमको एक खतन के बारे में ध्यान रखनी है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट खतन जो है आजकल ये पहुँच पहुँचने लग गया और आर एस पी में तो मुझे लगता है इस बार ये पहुँच पहुँच ही लेगा। अगर यहाँ से आ, आमेर के किले से पूछेगा तो ये मुझे पता है कि ये बात तो वो पूछेगा भाई। मेन उन देखिए हेबर, हेबर का नाम सुना आपने, विषम हेबर। इन्होंने जो है सबसे पहले तो इन्होंने अजमेर के एक किले है तारागढ़, उसको तो जिबला, जिब्राल्टर कहा है, है ना, जिब्राल्टर कहा है। वहीं हेबर ने जो है अपने आमेर के महलों की सुंदरता के बारे में क्या लिखा है, मैंने क्रेमलिन में, क्रेमलिन एक जगह है वहाँ पे जो कुछ देखा है और अल ब्रह्मा, अल ब्रह्मा के जो जितने भी महल है उनसे बढ़कर भी ये महल है, उनके बारे में जितना सुना है उनसे बढ़कर भी ये महल है। तो ये लाइन आप अभी नोट करो, मैं बोल रहा हूँ, हेबर आमेर के, हेबर आमेर के महलों की सुंदरता के बारे में लिखता है कि मैंने क्रेमलिन में जो कुछ देखा है और अलबर्मा के बारे में जो कुछ भी सुना है उससे भी बढ़कर ये महल है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है विशेष तौर पे। अब बताओ यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखो जून 2013 में यहाँ पे यूनेस्को द्वारा आपको पता है कुल छह किलो को जो है मैंने शुरू में बता दिया था, गाजर चीकू आम वाला वो जो है हर बार बताता हूँ भाई, है ना, तो बार बार नहीं बताऊँगा। आमेर में, आमेर को जो है 2013 जून 2013 में जो है यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है ना। और टोटल जो है अपने नौ आइटम्स को शामिल किया गया, उसमें कालबेलिया नृत्य भी हो गया, अपने परकोटा भी हो गया जयपुर का, और बहुत सारी चीजें हो गई, इसे नौ नौ कुल टोटल चीजें हैं। तो हमेशा ध्यान रखना जून 2013 में जो है आमेर दुर्ग को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया है। तो बताओ यहाँ तक कोई आमेर में कोई दिक्कत है क्या? बताओ कमेंट करके, कोई बात जो आपको समझ में नहीं आई हो। एक बार रिपीटेशन करें क्या? चलो एक बार रिपीट करते हैं, एक बार कोशिश करते हैं रिपीट करने की, ठीक है, एक बार कोशिश करते हैं भाई रिपीट करने की। देखिए सबसे पहले आमेर दुर्ग का निर्माण कोकिल देव बारह, जाना मत भाई, अभी तक जयगढ़ भी बाकी है, जयगढ़ भी बाकी है, मुझे फटाफट से करवा देता हूँ, ठीक है। निर्माण कोकिल देव ने 1207 आमेर को राजधानी बनाई, ठीक है। काली कोई पहाड़ी पर है, ठीक है। आधुनिक निर्माता पूछे राजा मान सिंह, है ना, और बनवाया किसने था? कोकिल देव ने। पूर्ण किया किसने? मिर्जा राजा जयसिंह ने। हिंदू मुस्लिम शैली अगर कहीं पे है तो यहीं पे है भाई। इसके बाद में देखो दो तीन बातें ये याद रखनी, यहाँ कदमी महल है, उसका निर्माण राजदे, राजदेव ने करवाया। सबसे पुराना महल अगर कोई पूछ ले तो कदमी महल। आमेर के खाचवा वंश की जो है राजाओं का राज तिलक यही होता था, और ज्यादातर यहाँ पे राज भी किसने किया? कछवा वंश ने किया। शीला देवी का मंदिर बंगाल से लेके आए थे कौन? मान सिंह लेके आए थे, है ना, मान सिंह लेके आए थे। फिर उसके बाद में अंबिकेश्वर महादेव मंदिर हुए यहाँ पे, जगत शिरोमणि मंदिर है, उसका निर्माण मान सिंह की रानी थी कनकावती, है ना, जगत सिंह उनका पुत्र था, उनकी याद में करवाया था, ठीक है। उसके बाद में देखो, उसके बाद में ये जो जगत शिरोमणि, एक बात एक और मैं देखो भूल गया था ना, जगत शिरोमणि मंदिर में जो मूर्ति है, ये जो मूर्ति है ये चित्तौड़गढ़ से भगवंत दास लेके आए थे, ये ध्यान रखना। मूर्ति जो है वो कृष्ण भगवान की मूर्ति है और वही मूर्ति है जो मीराबाई पूजा किया करती थी, है ना, अपने चित्तौड़गढ़ में। तो चित्तौड़ से कौन लाए थे अगर आपको पूछ लें तो चित्तौड़ से अपने भगवंत दास से लेके आए थे, जब चित्तौड़ अभियान पे गए थे भगवंत दास अकबर के साथ गए थे और वहां से मूर्ति लेके आए थे, ठीक है, वहां से मूर्ति लेके आए थे, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब आगे चलते हैं, देखो माटड़ा, कोई मोटड़ा जलाशय या माटड़ा जलाशय या दिलराम बाग कहीं भी पूछ ले तो अपने मिर्जा राजा जयसिंह कर रहा है, ठीक है। साथ में जयपोल पूछ ले और जयपोल का आगे जो है जलेबी चौक है, केसर की क्यारिया कट्टा है पूछ ले तो आपने कटा कर रहा है भाई, आमेर का किला कर रहा हूँ, ठीक है। अब अगर आपको पूछ ले कि हेबर ने क्या कहा है तो मैंने क्रेमलिन में जो कुछ देखा है या अलबर, अलबरमा के बारे में जो कुछ सुना उससे भी बढ़कर ये आमेर के महल है, इतनी बातें ध्यान रखनी है। फिर यूनेस्को ने जो है आमेर दुर्ग में यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल कर लिया गया, ये बात भी ध्यान रखनी है। एक और अगर आपको पूछ ले हाथी की सवारी कहाँ होती है भाई, कौन से किले में हाथियों की सवारी होती है, हाथियों की सवारी के लिए कौन सा किला प्रसिद्ध है, हाथियों की सवारी, हाथियों की सवारी अगर पूछ ले तो कौन सा किला हो जाएगा प्यारे मित्रों बताओ, आमेर, ठीक है। इतनी बातें आपको अगर आमेर के बारे में ध्यान रख लोगे तो कोई दिक्कत आएगी नहीं, है ना। आमेर के बारे में इतनी बातें ध्यान रखना। अब देखो आगे चलते हैं जयगढ़ दुर्ग के बारे में, और जयगढ़ भी अपने आमेर के आसपास ही है। देखिए चील का टीला नामक जो है स्थान है, और चील चील नाम की जो है पहाड़ी है, चील नाम की पहाड़ी पे है ये किला है। और ये बनवाया किसने था? कि शुरुआत तो राजा मानसिंह प्रथम ने ही की थी, वहीं सर्वाधिक जो है राजा जयसिंह प्रथम ने, है ना, और पूर्ण करवाया राजा जयसिंह रा, सवाई जयसिंह ने, सॉरी मिर्जा राजा जयसिंह प्रथम ने सर्वाधिक यहाँ पे निर्माण करवाया। वही पूर्ण किसने करवाया? सर्व सवाई जयसिंह ने। और निर्माण की शुरुआत किसने की? राजा मानसिंह ने की, है ना। चील पहाड़ी पे है, चील का टीला नाम की पहाड़ी भाई वहाँ पे, वहाँ पे इसके जो प्रवेश द्वार अगर देखें तो डूंगर दरवाजा नाहरगढ़ की तरफ खुलता है ये, फिर अवनी दरवाजा और भेरू दरवाजा। ये देखिए एक अवनी दरवाजा ये तो आमेर के महल की तरफ खुलता है, वही डूंगर दरवाजा जो है वो नाहरगढ़ की तरफ खुलता है, वही भेरू दरवाजा भी है एक यहाँ पे, ठीक है। अब ये बनाना क्यों पड़ा? देखो देखो उस टाइम आमेर नीचे रह जाता था, आमेर के किले पे जब किसी का आक्रमण होता था तो आमेर के राजाओं के लिए छुपने की कोई ऐसी जगह नहीं थी। अब जैसे जयगढ़ बनाया, जयगढ़ के अंदर अंदर आ, कम से कम चार किलोमीटर तक की जो है सुरंग बनी हुई है, जहां से जयगढ़ और आमेर को आपस में जोड़ती है वो सुरंग, है ना। अंदर आप लोग जाओगे कभी आमेर तो आपको बताएंगे कि ये सुरंग जो है डायरेक्ट जयगढ़ तक जाती है, इस बात का ध्यान रखना। अब आगे आगे बात करते हैं। देखिए बनाना क्यों पड़ा, क्योंकि वहां पे जो है जितने भी क्या बोलते हैं अपने सामग्री है, जैसे अपने खजाना हो गया, खजाना वगैरह हो गया, इनको छुपाने के लिए इसको बनाना पड़ा। और यहाँ पे जो है मध्यकालीन मध्यकालीन जो है, एक मिनट रुक जाओ, है ना, मध्यकालीन शस्त्रा शस्त्र जितने भी है उनका विशाल संग्रहालय यहाँ पे बना हुआ है। और आपको पता है, आपको पता है कि जयगढ़ दुर्ग में एक जयबाण नाम की तोप भी है, जयबाण। और ये जयबाण तोप जो है इतनी जोरदार है भाई, एक बार इसको चला दिया था तो एक तालाब बन गया था, ऐसा कहते हैं लोग, है ना। ये दंत कथाएं हैं, दंत कथाएं हैं। तालाब तो क्या ही बनेगा भाई, लेकिन कि चलाने से क्या हुआ, पशु पक्षियों के प्रसव हो गए थे, है ना, प्रसव हो गए थे, प्रसव फेल हो गए थे सभी, और क्या नाम पशु पक्षी मर गए थे, मारे गए थे। इतनी जोरदार भयानक आवाज थी कि सब गांव वाले लोग बाग डरने लग गए थे। फिर राजा मानसिंह ने इसको बैन कर दिया भाई, है ना, ये बात ध्यान रखना आप। फिर आगे चले, आगे चलते हैं। देखो ये अपने जयगढ़ दुर्ग है और जयगढ़ दुर्ग के दर्शनीय स्थल देखते हैं। देखिए विजयगढ़ी, ये इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछ लिया जाता है। ये विजयगढ़ी नाम का महल है यहाँ पे, और इस महल में जो है महाराजा सवाई सिंह ने अपने छोटे भाई विजय सिंह को कैद किया था, विजय सिंह को कैद किया था जब बहादुर शाह जफर ने जो है अपने क्या नाम है सवाई जय सिंह को हरा के और फिर विजय सिंह को यहाँ की गद्दी पे बैठा दिया था, है ना, और नाम रख दिया था मोमिनाबाद, है ना, मोमिनाबाद नाम रख दिया था। तो फिर उसके बाद वापस से अपने सवाई जय सिंह ने इस पे कब्जा किया और इसको विजय सिंह को जो है वो जयगढ़ दुर्ग में जो है वो कैद में डाल दिया भाई, है ना, ये याद रखना। ये इसके ये विजयगढ़ी के पार्श्व में पीछे की तरफ ये प्रकाश स्तंभ नाम की जगह है, या इसको दिया बुर्ज भी कहते हैं। सात मंजिला है भाई, ये सात मंजिला है। और एक और यहाँ पे चीज है, तोपे डालने का विशाल कारखाना, और ये प्रथम कारखाना है, तोप, प्रथम तोप कारखाना है, तोप कारखाना है, ये ध्यान रखना। प्रथम तोप कारखाना कहाँ है? यही है अपने जयगढ़ में, ठीक है। और यहाँ पे इस कारखाने में जयबाण नाम की तोप बनी है, जो एशिया की सबसे बड़ी तोप है भाई, एशिया की सबसे बड़ी तोप है। अब यहाँ पे घूमने जाओ तो क्या क्या देख के आओ, एक तो जलेब चौक है, एक सुभट निवास, खिलबत, लक्ष्मी निवास, विलास मंदिर, ललित मंदिर, सूर्य मंदिर और राणावत जी का चौक। इतनी बातें ध्यान रखनी है। कौन कौन से महल देख के आने हैं? जलेब चौक देख के आना है, सुभट निवास, खिलबत और लक्ष्मी निवास, ललित मंदिर, विलास मंदिर, सूर्य मंदिर, राणावत जी का चौक, है ना। और इन अपने आमेर में जो है एक और बात आप लोग नोट कर लेना, यहाँ पे एक जलाशय भी है, और जलाशय के बारे में मैंने आपको बता दिया होगा शायद, है ना, जलाशय के बारे में मैंने बता दिया भाई, ये तो खलकी है, ठीक है। अब देखो इतनी बातें हमने आमेर के बारे में कर ली है। अगर आपको इसकी पीपीटी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बता दो, सीधी सी बात है। आपको यहाँ से बाहर प्रश्न देखने को नहीं मिलेगा, इतनी मैं गारंटी लेता हूँ। मुझे पता है मैं पीपीटी के माध्यम से पढ़ाने का सिर्फ और सिर्फ इतना ही मतलब निकलता है भाई, यहाँ से अपन को जो है ज़्यादा मेहनत नहीं करते हुए कम मेहनत में ही अपन को जो मुकाम चाहिए वो हासिल हो जाता है। प्रबोध क्लासेज को आप लोग सपोर्ट करिए, आप लोगों के साथ की बहुत ज़्यादा आवश्यक है प्यारे मित्रों। चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम साहब।